बातें करते हम खेतों की और उसके रखवाली की।
बाग बगीचा फल फूलों और फसलों की हरियाली की।
हम बीजों की बातें करते उत्तम जल संसाधन की।
हम तकनीकी बातें करते फसलों के उत्पादन की।
हर किसान का सपना सच हो जीवन सुखद बनाने को। गांव-गांव
गांव-गांव के हर आंगन का
प्यारा सा ये दर्शन, KRISHI DARSHAN, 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 KRISHI DARSHAN.
जोहार, नमस्कार। खुल जाएंगे सभी रास्ते, रुकावटों से लड़ तो सही, हासिल होगा सब, तू जिद पे अड़ तो सही। दोस्तों, हमें अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए लगातार मेहनत करनी होती है और जो रुकावटें आती है उन्हें दूर करने के लिए हमें जानकारियां हासिल करनी चाहिए। और यही कारण है कि आप हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़ते हैं ताकि कृषि जगत से जुड़ी हुई जानकारियां आप हासिल कर सकें। तो आइए आपको सबसे पहले दिखाते हैं कृषि समाचार।
नमस्कार, कृषि समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं मृदुला। आइए देखते हैं आज कृषि समाचार में क्या है खास। गढ़वा के किसान कीट रहित सब्जियों की खेती के लिए ले सकते हैं उद्यान विकास योजना से लाभ। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में किया गया बहुपयोगी कृषि यंत्र का कार्य प्रदर्शन। गेहूं के बेहतर उत्पादन के लिए लगाएं उन्नत प्रभेद डीबीडब्ल्यू एक सौ सतासी या पीवीडब्ल्यू पाँच सौ पचास। अब समाचार विस्तार से। गढ़वा जिला में उद्यान विकास योजना चलाई जा रही है। इस योजना के अंतर्गत गढ़वा के किसान कीट रहित उच्च गुणवत्ता युक्त बेमौसमी एग्जोटिक सब्जी उत्पादन इकाई की स्थापना कर सकते हैं। इसकी कुल योजना लागत तीन लाख रुपए प्रति इकाई है। इसमें सरकार की ओर से किसानों को पचहत्तर प्रतिशत यानी दो लाख पच्चीस हजार रुपये अनुदान देने का प्रावधान है। गढ़वा के किसान इस योजना से लाभ लेने के लिए ग्यारह दिसंबर तक जिला उद्यान कार्यालय गढ़वा में आवेदन दे सकते हैं। Centre for development advance computing यानी सी डैक ने एक ऐसे कृषि यंत्र का निर्माण किया है जो अकेले कई कृषि कार्यों को निपटाने में सक्षम है। ये यंत्र खेतों में फसलों की विभिन्न आवश्यकताओं की पहचान करके उसकी आपूर्ति करने का काम करता है। फसल की जरूरत के अनुसार इस यंत्र द्वारा खेतों में खरपतवार नाशी, रोगनाशी रसायन और तरल उर्वरकों का छिड़काव किया जा सकता है। इसमें धान की सीधी बुआई और बीज अंकुरण प्रतिशत का भी आकलन किया जा सकता है। पिछले दिनों बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में इस यंत्र के कार्यों का प्रदर्शन और परीक्षण किया गया।
सूकर पालक भाइयों, सूकरों को ठंड के दुष्प्रभाव से बचाने के लिए मौसम के अनुकूल खान पान दें। यदि सूकरों को घर का बचा खाना देते हैं तो ध्यान रहे वो ठंडा ना हो, साथ ही पीने के लिए स्वच्छ और ताज़ा पानी दें। आहार और पानी ठंडा हो तो उसे गुनगुना गर्म करके दें।
ठंड के मौसम में हमारे जो पशु पालक भाई, जो सूकर पालक भाई, जो हमारे उनको खिला रहे हैं, उसको गर्म करने की आवश्यकता इसलिए ज़्यादा पड़ती है क्योंकि अभी आप ठंडा उनको चीज़ दीजिएगा, कोई भी ठंडा चीज़ जाएगा शरीर में तो वो उनको ठंडा ज़्यादा ये करेगा। तो आप उसको थोड़ा सा गर्म करके अगर देते हैं तो वो उनके मेटाबॉलिज्म को भी बढ़ाएगा और उनके ग्रोथ रेट को भी बढ़ाएगा। तो ये ज़रूरी है कि थोड़ा सा अगर संभव है तो निश्चित रूप से आप उसको गर्म करके दें ये। और पानी पीने का जो पानी है वो पानी भी अगर उसको फ्रेश वाटर अगर आप बोरिंग वगैरह का ले रहे हैं तो वो अगर मिलता है तो दें। अगर रखा हुआ पानी है, कहीं भी स्टोर्ड वाटर है, वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है। अगर ठंडा पानी देंगे तो फिर उसमें थोड़ी परेशानी हो सकती है। इसको अगर थोड़ा गर्म करके पानी दें तो हमने देखा है कि वो ज़्यादा लाभप्रद होता है।
राज्य के जो किसान गेहूं की खेती करना चाहते हैं वे इसके बेहतर उत्पादन के लिए बुआई के समय को ध्यान में रखकर उन्नत प्रभेद का चुनाव करें। समय से बुआई के लिए डीबीडब्ल्यू एक सौ सत्तासी या एच डी दो सौ संतानवे लगाएं, जबकि विलंब से बुआई के लिए पीवीडब्ल्यू पाँच सौ पचास, एन डब्ल्यू दो हज़ार छत्तीस या एच यू डब्ल्यू दो सौ चौंतीस लगाएं। समय से गेहूं की बुआई करते हैं तो 125 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से लगाएं, जबकि गेहूं की विलंब से की जाने वाली बुआई में 150 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से लगाएं। गेहूं से अधिकाधिक उपज लेने के लिए किन उन्नत प्रभेदों का चुनाव करें, आइए इस संबंध में जानते हैं कृषि विशेषज्ञ से।
हाँ, समय से अभी किसान लगाना चाहेंगे तो हम बताएँ किसान को डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी, H D two two nine six seven, ये दो जो किस्में हैं ये आ, समय से लगाएँगे किसान उसके लिए है। और जो आ, देर हो जाएगा यानी दिसंबर के फर्स्ट सप्ताह के बाद वो जो किसान लगाना शुरू करेंगे और दिसंबर में लगाएँगे तो उनके लिए जो हमने किस्म बताया पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास है, उसके बाद एन डब्ल्यू बीस छत्तीस है, एच यू डब्ल्यू दो सौ चौंतीस है, डी बी डब्ल्यू सोलह है, डी बी डब्ल्यू दो सौ बहत्तर है, डी बी डब्ल्यू एक सौ तिहत्तर है। तो ये जो किस्में हैं या एच आई पंद्रह तिरसठ है, ये किस्में विलंब से लगाने के लिए गेहूं की सही किस्में।
राज्य में जिन किसान भाइयों ने विलंब से धान फसल लगाया है और कटाई का काम अभी बाकी है तो अब धान की कटाई के लिए self propelled vertical conveyor reaper की सहायता ले सकते हैं। इससे एक दिन में डेढ़ हेक्टेयर धान की कटाई कर सकते हैं।
आज हम जानेंगे भिंडी फसल में रासायनिक दवा के बिना कैसे बंधक और फल छेदक कीटों की रोकथाम करें। किसान भाइयों, खेत में भिंडी फसल लगाने से एक डेढ़ महीना पहले खेत के चारों ओर घेराबंदी के तौर पर दो कतार मक्का या ज्वार फसल लगा दें। इस घेरे के अंदर की भूमि पर भिंडी लगाएं। इससे भिंडी में बंधक और फल छेदक कीटों का प्रकोप नहीं होगा। और अब एक नज़र राज्य के पांच प्रमुख शहरों के मौसम के मिजाज पर। आज राज्य के पांच प्रमुख नगरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान कुछ इस प्रकार दर्ज किए गए। रांची का अधिकतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 9 डिग्री सेल्सियस। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 17 डिग्री सेल्सियस। मेदिनीनगर का अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 9 डिग्री सेल्सियस। देवघर का अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 9 डिग्री सेल्सियस। और धनबाद का अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 17 डिग्री सेल्सियस रहा। कृषि समाचार में आज इतना ही। अगले दिन अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ ताज़ा तरीन खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार।
कुछ कीट ऐसे होते हैं जिन्हें किसानों का मित्र कीट कहा जाता है, दोस्त कीट कहा जाता है, लेकिन कुछ कीट हमारे फसलों को नुकसान पहुंचाने के लिए आते हैं। ऐसे कीटों का प्रबंधन बेहद ज़रूरी है ताकि हम अच्छी फसल ले सकें। कैसे करें फलदार वृक्षों में कीट का प्रबंधन, पूरी जानकारी इस कार्यक्रम के माध्यम से।
आज हम बात करेंगे फलदार पौधों में लगने वाले कीट व व्याधि प्रबंधन के बारे में। जो भी किसान भाई हमारे फलदार पौधे लगाते हैं उनको एक आम समस्या आती है कि उसमें कीट बहुत ज़्यादा लगता है, तो उसकी तैयारी आप पहले से किस तरह से कर सकते हैं, इस पर विशेष बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर राजेश कुमार जी। जैसा कि हम बात कर रहे हैं फलदार पौधों में कीट जो लगता है, तो इस वक्त में ऐसे जैसे कि आप बता रहे थे कि आम और ये सब में उसकी पहले से तैयारी होती है, तो हमारे किसान भाई किस तरह की तैयारी करें?
किसान भाई अगर जो भी लोग अगर मान लीजिए कि फलदार की खेती कर रहे हैं तो फलदार पौधे यहाँ पर जो है हम लोग मुख्य रूप से देखते हैं कि आम, अमरूद, लीची, नींबू, शरीफा, पपीता, जामुन, ये सब सब फलदार वृक्ष हैं। और ये समय जो होता है आम और लीची के लिए सबसे क्रूशियल या महत्वपूर्ण समय होता है। इसलिए कहेंगे क्योंकि जो है अगर मान लीजिए किसान भाई अगर इस समय अपनी फसलों पर ध्यान नहीं देंगे तो उनका उत्पादन काफ़ी नुकसान होता है, क्योंकि बहुत सारे कीट जो है उनके ट्रंक में जो है जिसको तना बोलते हैं वहाँ छिपे हुए रहते हैं, मिट्टी में छिपे हुए रहते हैं। और जैसे ही फ्लावरिंग का टाइम आता है, तो अब तो फ्लावरिंग का टाइम आ गया, उसमें नए नए पेनिकल्स आ रहे हैं, मंजर आना शुरू हो रहे हैं, तो वैसी परिस्थिति में उसके साथ साथ कीट और व्याधि दोनों का आक्रमण बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। तो उसके मतलब फूल आने से प्रबंधन पहले करना अति आवश्यक है। अगर किसान भाई थोड़ा सा उसमें जागरूक हो जाएँ तो उनका जो उत्पादन है लगभग 25 से 30 परसेंट तक बढ़ा सकते हैं। शुरुआती प्रबंधन अगर कर लें तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है।
शुरुआती प्रबंधन में हमारे किसान भाई किन किन बातों पर ध्यान दे सकते हैं?
देखिए, किसान बंधु को सबसे पहले क्या है कि मान लीजिए जब भी हम लोग फलदार पौधे की बात करते हैं तो अभी जो उसमें सबसे ज़्यादा हम लोग देखते हैं mealy bug, mango mealy bug है, ये इसका सबसे ज़्यादा आम में आक्रमण देखा जाता है। और ये क्या होता है कि मिट्टी में छपे हुए छिपे हुए रहते हैं। तो इसके लिए हम लोग को क्या करना है कि जब भी मान लीजिए कि मिलीबग का जहाँ जिस बागों में आक्रमण ज़्यादा हो, चूँकि ये पॉलीफेगस कीट हो गया है, बहुत सारे जो है इसके होस्ट पौधे हैं जहाँ पर ये सालों भर पनपते बढ़ते हैं, बढ़ते रहते हैं और उसके बाद जैसे ही इनको अनुकूल वातावरण मिलता है तो ये जो है अपना मेजर होस्ट पे जो है पौधे पे चले आते हैं। तो इनको जो है नीचे में क्या करते हैं कि थोड़ा सा होइंग कर देते हैं, थोड़ा सा हल्का खुरपी कर दें, होइंग कर दें, तो ये नीचे में मिट्टी में जो छिपे हुए रहते हैं ये क्रॉल करते हुए तना से जो है ऊपर जो है वो शाखा पर पहुँच जाते हैं। तो वैसी परिस्थिति में किसान बंधु जो है वो क्या कर सकते हैं कि प्रत्येक जो उनका ताखा शाखा है या तना है, वो तना में क्या करेंगे कि वो एक पॉलीथीन लपेट करके उसमें ग्रीस लगा देते हैं। इससे क्या होगा कि मीली बग जो है उसके ऊपर वो पौधे में चढ़ नहीं पाएँगे। तो ये इनका शुरुआती व्यवस्था है। अभी अगर वो नहीं करेंगे तो ये जो है इनका मान लीजिए कि नियंत्रण नहीं हो पाएगा। दूसरा जो है हम लोग देखते हैं कि जो इसमें हॉपर है, मैंगो हॉपर जो इंसेक्ट है, ये सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है आम में। तो वो क्या करेगा कि वो उसमें रस चूस करके और आपका मंजर में उसका स्क्रीटा निकलता है, जिसमें सूटी मोल्ड का भी आक्रमण हो जाता है और आम के जो है वो टिकोले भी गिर जाते हैं। तो वो उसका ट्रंक में छिपा हुआ रहता है। तो ट्रंक के पास जो है अगर हम लोग स्प्रे कर दें, कोई भी आपके पास जो है एसिडामिप्रिड वगैरह है या इमिडाक्लोप्रिड है या आपका बुप्रोफेजिन है, ये सब जो दवा है वो काफ़ी जो है महत्वपूर्ण है। और ये दवा का अगर आप एक दो स्प्रे करवा दे रहे हैं ट्रंक में तो ये आपका जो आने वाला समय में जो समस्या है वो बहुत कम हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा। आप आसानी से उसको जो है बचा सकते हैं। सिंपली जब मंजर आ जाता है तो उस समय हम लोग देखते हैं कि लीची है तो लीची में जो है लीची माइट का अटैक होता है या उसमें पेनिकल बोरर का अटैक होता है, तो उससे भी आप जो है अगर मान लीजिए पहले स्प्रे कर दिए तो वो आपका जो है आने वाला समय में जो नुकसान है उसको बहुत ज़्यादा मिनिमाइज कर देगा। तो अन्य फसल भी जो है मान लीजिए फलदार जो पौधे हैं उसका शुरुआती अगर व्यवस्था अगर करने की बात आए तो हमको अभी इसमें जो है वो ज़्यादा सजग रहने की बात है, तब हम उसको बचा सकते हैं।
अमरूद बाहर से तो बहुत अच्छा दिखता है, लेकिन अंदर से अमरूद में बहुत ज़्यादा कीड़े दिखते हैं, उसके क्या कारण है और किस तरह से हमारे किसान भाई उसको बच, बचा सकते हैं?
देखिए, ये जैसा आपने बताया कि हम लोग ये तीनों चीज़ में देखते हैं, अमरूद हो, आम हो या आपका लीची हो, इसमें जो है इसमें फल मक्खी का बहुत ज़्यादा आक्रमण हो जाता है। और फल मक्खी का अगर बात करें तो इसमें जो है फल मक्खी आ करके इसमें डंक मार देता है और डंक मार करके इसको जो है क्या है कि उसके डंक से जो है वहाँ एग लेइंग कर देता है। अंडा जब उसके अंदर जो है दे देता है तो अंडा जब वो फूट जाता है तो मक्खी का जो है मैगोट क्या करता है कि अंदर में वो एक जगह में से दो तीन जो है मैगोट उसके अंदर पनपने लगते हैं, तो वो शुरुआती स्तर पे वो दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन बाद में ये चीज़ क्या होता है कि वो बहुत तेज़ी से वहाँ पर आपका मतलब हैच करके और अंदर अंदर वो खाना चालू करता है। लेकिन जैसे ही वो परिपक्व अवस्था में आता है, पूरा मैच्योर्ड हो जाता है, आम हो या अमरूद हो, तो वो चीज़ आपको आसानी से वो कीट उसमें नज़र आता है और लोग उसको जो है इसको बोलते हैं कि मूल्य उसका अच्छा नहीं मिल पाता है और काफ़ी वो उत्पादन में लॉस होता है। वैसी परिस्थिति में किसान बंधु को चाहिए कि जो हम देखते हैं कि जो बैक्टोसेरा का जो है बहुत सारा फ्रूट फ्लाई है, उसके लिए जो हम लोग देखते हैं कि कैचर लगाते हैं, फल मक्खी कैचर अगर लगा देंगे तो उसमें जो है लगभग 25 से 30 प्रकार के जो है फल मक्खी आते हैं जो अलग-अलग फसलों में वो नुकसान पहुंचाते हैं। वो अगर उसके अंदर ट्रैप कर लेते हैं, फंस जाते हैं, तो उसको जो है हम लोग इस कीट का प्रसारण को रोक सकते हैं। अगर जब भी मान लीजिए कि इसका अटैक ज़्यादा बढ़ गया तो उसके लिए मैलाथियान वगैरह जो दवा है उसको हम लोग देखते हैं कि दो से अढ़ाई एम एल जो है मैलाथियान और उसमें जो है 10 से 15 ग्राम अगर गुड़ मिला देते हैं तो उसका अगर स्प्रे करते हैं तो ये कीट को जो है आप आसानी से नियंत्रण कर सकते हैं। तो ये भी ज़रूरी है कि अगर किसान बंधु के पास जो है फल मक्खी का है अगर आक्रमण देखते हैं तो वो कम से कम अपने शुरुआती स्तर पे जब बटनिंग होता है, जब बड़ा फल हो जाता है उस समय लगाने से इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। जब शुरुआत में मंजर के बाद जो है वो सेट करके जब बटनिंग हो गया, छोटा फल हो गया, उसी समय अगर लगा देंगे तो ये जो है आपका कंट्रोल हो जाता है। तो ये चीज़ एक चीज़ इसमें देखा जाता है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जब भी अगर मान लीजिए फूल अगर आता है तो वैसी परिस्थिति जिसमें मधुमक्खियां अगर विजिट कर रही हो तो उस समय हम लोग रस चूसने वाला जो कीट है वो नीम बेस्ड जो अगर दवा है उसका व्यवहार करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
किसान भाइयों, देखा हमारे विशेषज्ञ ने आपको काफ़ी अच्छी जानकारी दी कि आप किस तरह से फलदार पौधों में लगने वाले कीट का प्रबंधन कर सकें और कैसे अपने पौधों को बचाएं। आशा करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए।
किसान भाई जोहार।
तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।
किसान भाइयों, अगर आप अपने उत्पाद को मूल्य संवर्धन करके बाजार में ले जाते हैं तो उसका मुनाफा ज़्यादा होता है। जैसे कि अगर कोई किसान दूध का व्यवसाय करता है और वो दूध बेचता है तो कम लाभ मिलता है, लेकिन अगर वो दही या पनीर बेचता है तो ज़्यादा फायदा होता है। इसी तरह से हम तिलहनी फसलों का भी मूल्य संवर्धन कर सकते हैं। कैसे करें तिलहनी फसलों का मूल्य संवर्धन, पूरी जानकारी इस कार्यक्रम के माध्यम से।
किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कि दलहनी फसलों का मूल्य संवर्धन किस रूप में आप कर सकते हैं और कैसे वह आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। और इस महत्वपूर्ण विषय पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ विशेषज्ञ के रूप में उपस्थित हैं डॉक्टर गरिमा मिश्रा। अच्छा, जैसा कि आज का हमारा विषय है कि दलहनी फसलों का मूल्य संवर्धन, हाल के वर्षों में झारखंड में दलहनी फसलों का उत्पादन भी काफ़ी बढ़ा है।
जी।
तो अगर किसान भाई सीधे बाजार में अपने फसलों को बेचते हैं वो एक अलग बात है, लेकिन अगर चाहें कि उसमें मूल्य उनको बढ़ के मिले या लाभ का प्रतिशत अधिक हो, तो क्या कुछ शुरुआती दौर में वो कर सकते हैं?
कृषि कार्य में भी देखें तो दाल जो है एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है।
जी।
तो किसान भाई क्या करते हैं, दाल का पैदावार करते हैं, लेकिन उनको उतना मुनाफ़ा हो नहीं पाता। लेकिन अगर इसमें थोड़ा-सा मूल्य संवर्धन कर दिया जाए या जिसको हम वैल्यू एडिशन बोलते हैं, तो किसान भाई को जो है अ, इसमें ज़्यादा मुनाफ़ा मिल सकता है।
हम्म।
जैसे कि सिंपल बिचौलियों के हाथ दाल को बेच देने में उनको उतना प्रॉफ़िट नहीं होता है। लेकिन अगर यही दाल का ग्रेडिंग कर दिया जाए थोड़ा-सा, एक ग्रेडिंग मशीन आती है उसके लिए, या फिर उसको थोड़ा अच्छे पैकेजिंग मटीरियल में हम कर दें, तो 4 से 5 गुना या और भी ज़्यादा जो है किसान हमारे जो हैं अ, जो है अ, मुनाफ़ा कमा सकते हैं।
जी, लेकिन अगर बात करें कि किस-किस तरह के दालों की हम अ, बाद में उसको प्रोसेसिंग में ला सकते हैं या उसका वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे प्रोसेस हैं जिनको कर सकते हैं?
हुँ। जी। अच्छा, जी। जैसे अ, चना है, सिंपल चना का दाल हम लोग घर में भी खाते हैं, लेकिन इसको थोड़ा-सा और हम वैल्यू एडिशन करते हैं या मूल्य संवर्धन करते हैं, तो चने का सत्तू बनता है, चने का बेसन बनता है, तो जस्ट डबल हो जाता है उसका, जितना हमें जितने रुपए किलो हम चना ले रहे हैं, उसका जस्ट डबल में हमें बेसन मिलता है।
हम्म।
तो ये अ, सेकेंडरी स्टेज हो गया। लेकिन अभी बेसन को भी हम थोड़ा-सा और प्रोसेस करके, जैसे आप बोल रहे हैं लड्डू बना देते हैं या फिर कोई और प्रोडक्ट बना देते हैं, तो उसमें क्या होता है, मिठाई बना देते हैं बेसन की, तो और ज़्यादा मुनाफ़ा हो जाता है।
हम्म।
तो एक ये हो गया, जैसे उड़द दाल होता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उड़द दाल होता है, उसको हम प्रोसेसिंग करके बड़ी यहाँ पे बहुत ज़्यादा खाया जाता है, खासकर जी झारखंड और बिहार की बात करें तो बड़ी बनाते हैं, तो उससे भी वैल्यू बढ़ जाता है।
हम्म, हम्म।
इसके अलावा अ, बच्चों के लिए बहुत सारा जो पूरक आहार होता है, जो मार्केट में हम लोग सेरेलेक के नाम से जानते हैं या फिर और बहुत सारे सप्लीमेंट आते हैं बच्चों के लिए, तो हम घर पे भी होम बेस्ड जो है अ अ, विनिंग फूड जिसको बोलते हैं, बना सकते हैं। इसमें कई प्रकार की दालों का प्रयोग होता है, अ, दाल हो गए, अनाज हो गए और जो है इनको मिला के हम बना सकते हैं।
अच्छा।
तो इस तरीके से किसान भाई जो है अ, दालों का मूल्य संवर्धन कर सकते हैं।
जी, तो इनिशियल स्टेज में किस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि बिना उसके, बिना इंस्ट्रूमेंट के, बिना मैकेनिकल सपोर्ट के तो वो वैल्यू एडिशन की तरफ नहीं जा सकते।
हुँ। हुँ। जी, जी, जी। बहुत बढ़िया प्रश्न है अ, कि आप बोले कि खेत में दाल का तो प्रोडक्शन हो गया, लेकिन वैल्यू एडिशन तक कैसे जाएँगे? तो सपोज़ जैसे हम अपना अनाज लेके आते हैं, अब उसकी ग्रेडिंग करना है, तो ग्रेडिंग करने के लिए हमें ग्रेडिंग मशीन की ज़रूरत होगी। अब उसके बाद Indian Institute of Pulse Research जो कानपुर में है, उन्होंने एक दाल मिल बनाया है। अगर और प्रोसेसिंग करना चाहते हैं तो किसान भाई इसको भी खरीद सकते हैं, लेकिन ये 1 लाख से ले-, लेके 5 लाख तक का इसका मूल्य होता है, तो शायद एक फार्मर के लिए इतना इजी नहीं होगा। तो किसान भाई अगर समूह में मिलके अगर इसको परचेज कर लें, जिसके लिए हमारी गवर्नमेंट की बहुत सारी योजनाएं हैं, गवर्नमेंट सब्सिडी भी देता है, तो ये उनके लिए बेहतर होगा।
हम्म हम्म।
तो ग्रेडिंग कर लिया तो ग्रेडिंग में इनका एक वैल्यू एडिशन हो गया, उसके बाद पैकेजिंग कर लिया, फिर हो गया। अगर आटा बनाने का उनको, अ, मशीन लेना है या चक्की लेना है तो वहाँ पर भी एक स्टेज में वैल्यू एडिशन बढ़ जाता है।
एक चीज़ और आपसे जानना चाहेंगे कि वैल्यू एडिशन जब करने की बात करते हैं, आप बेसन की बात कर रहे हैं, यानी कि उसका नेचर को बदलना है, तो मॉइस्चर कंटेंट भी उसमें वेरी करता, मैटर करता होगा, तो किस स्थिति में किसान भाई उसको वैल्यू एडिशन की तरफ लेके जाएं?
जी। जी। अ, जैसे आप दालों को ले आते हैं, खेत से आके आपके पास दाल आया, तो मॉइस्चर का है ना 10 से 12% तक का ही मॉइस्चर होना चाहिए, क्योंकि उससे ज़्यादा अगर मॉइस्चर है और फिर आप वैल्यू एडिशन करते हैं तो मॉइस्चर की वजह से वो प्रोडक्ट हमारा उसकी सेल्फ लाइफ नहीं बढ़ा पाएंगे या उसका जीवन काल नहीं बढ़ा पाएंगे। इसलिए मॉइस्चर का तो सुखाना चाहिए अच्छे से धूप में, खेत से लाने के बाद उसको मड़ाई और उसके बाद जो है बढ़िया से धूप में दुखा, जब उसको आप दांत से काटे कट की आवाज़ आए, It means कि ये 10 से 12% तक का मॉइस्चर है।
हम्म।
उस टाइम पे अगर आप बेसन के प्रोसेस में लेके जान, जाते हैं तो ले जा सकते हैं। और बेसन को भी अगर वो करना हो, अगर बेसन बना के आपको पैकेट्स बना के प्रिजर्व करना है तो थोड़ा सा आप कहिए कि 10-12 और कम मॉइस्चर होना चाहिएगा, तो और ज़्यादा उसका सेल्फ लाइफ बढ़ेगा।
जी, उनको तो ह्यूमन फीड के रूप में ले लेते हैं, लेकिन छिलकों का भी प्रयोग जो है वो उनकी आमदनी बढ़ाने में हो सकता है, एनिमल फीड में ये भी हो सकता है।
हम्म। जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। ये, अ, छिलकों का भी जो है, जो दाल हो गया, बहुत तरह की दाल, सारे छिलकों के आप मिला के मिक्स करके पोल्ट्री फीड के रूप में यहाँ पे यूज किया जा सकता है।
जी, एक चीज
और इसके लिए आप जो जैसे, अ, छिलका है तो छिलका गाय है या आपके यहाँ पे बकरी है तो उसको मतलब उनको, अ, जो भी चारा देते हैं उसमें मिलाकर भी, अ, एक अच्छा है।
यानी कि वो डबल मुनाफा इसको कह सकते हैं।
हाँ, डबल मुनाफा हो जाएगा।
जी
उधर भी उनको एक न्यूट्रिशन, क्योंकि दाल देखिए, दाल क्या है ना, दाल में, अ, अगर आप शाकाहारियों के लिए, अ, बहुत एक बहुत बढ़िया भोजन है और ये, अ, इसमें सारे अमीनो एसिड, एसिड मिलते हैं जो हमारे बॉडी को प्रोटीन, अ, प्रोवाइड करता है।
जी,
तो छिलका में भी बहुत सारा पोषक तत्व होता है जो आप गाय को या किसी, अ, एनिमल को देते हो एज अ फीड के रूप में, तो उनके भी हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत अच्छा रहता है।
यानी कोई भी पार्ट जो है वेस्ट नहीं जाएगा।
कोई भी पार्ट वेस्ट नहीं है, बिल्कुल।
जी,
और अगर हम दाल की बात करें तो जो दाल होता है, यानी कि जब वो खेत में होता है तो ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने की जो इसमें प्रक्रिया है बहुत अच्छी होती है। तो वातावरण का नाइट्रोजन ये मतलब अपने जड़ों में स्थिर किए रहता है, जिसकी वजह से भूमि की जो उर्वरकता है वो भी बढ़ती है।
एब्जॉर्ब कर नेक्स्ट क्रॉप में फायदा होगा।
नेक्स्ट क्रॉप में फ़ायदा होगा।
जी
तो दाल का पैदावार करने का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है।
जी, अनुमानित लाभ का एक आंकड़ा अगर किसानों के सामने प्रस्तुत करें तो प्रति एकड़ अगर वो उत्पादन करते हैं और उसको फिर वैल्यू एडिशन पे जाते हैं, प्रोसेसिंग पे जाते हैं, तो किस रूप में उनको फायदा होगा और कितने प्रतिशत तक का उनको लाभ हो सकता है?
हम्म। हम्म।
हाँ, जी हाँ। क्या आप दाल का ग्रेडिंग करके ही आप बेच दे रहे हैं?
अगर प्रोपोर्शन हाफ हाफ का रखा जाए या वन थर्ड प्रोसेसिंग में, टू थर्ड मार्केट में, ओपन मार्केट में अगर बेचते हैं।
जी हाँ, अगर आप पूरा हाफ हाफ का प्रोपोर्शन रखते हैं और हर एक स्टेज में जाके वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, तो ये 90% तक का उनको इजाफा हो सकता है।
अच्छा मैडम, चलते चलते हमारे किसान भाइयों को कोई आप विशेष सलाह देना चाहें कि दाल में जैसे चना के बारे में बताए, उड़द के बारे में बताए, और भी यहाँ पे जो होते हैं उसमें किस रूप में और उनको अधिक फ़ायदा हो सकता है प्रोसेसिंग के माध्यम से, और समूह में रहने से क्या फ़ायदा?
अ, जी हाँ, अ, मैं किसान भाइयों से यही कहना चाहती हूँ कि यदि आप अकेले काम करते हैं तो शायद आप अकेले अ, बहुत सारी जो दाल की प्रोसेसिंग या वैल्यू एडिशन के लिए अ, मशीनों की आवश्यकता है उसको आप ना अफोर्ड कर पाएँ, लेकिन यदि समूह में मिलकर आप काम करते हैं तो आप ग्रेडिंग की मशीन ले सकते हैं। आईआईपीआर कानपुर ने जो एक मशीन बनाया है दाल मिल, वो आप लेके जो है 20, 30 या 40 लोग भी समूह में परचेज करके जो है उसको गवर्नमेंट की योजना का लाभ लेके खरीद सकते हैं। उसके बाद अगर आप ग्रेडिंग करते हैं, दाल का छिलका उतार के एक बढ़िया पैकेजिंग मटेरियल में दाल बेचते हैं तो आपको बहुत बढ़िया इससे लाभ मिलने वाला है।
तो किसान भाइयों, देखा आपने कि हमारे विशेषज्ञ ने आपको काफ़ी अच्छे ढंग से बताया है कि दाल को किस रूप में हम प्रोसेस करके उसका मूल्य संवर्धन कर सकते हैं, जिससे कि आपका लाभ का प्रतिशत कई गुना बढ़ जाएगा। मैडम, आप हमारे कार्यक्रम में आए, हमारे किसान भाइयों से जुड़े और इतनी अच्छी और महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो देखा किसान भाइयों आपने, अगर दलहनी फसलों का मूल्य संवर्धन किया जाए तो उससे ज़्यादा मुनाफा पाया जा सकता है। आज की जानकारी इतनी ही। अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन ये उम्मीद रखते हुए हम आपसे विदा लेंगे कि आप अपनी बातें हमें अवश्य लिखेंगे। हमारा पता है कार्यक्रम कृषि दर्शन, कृषि प्रकोष्ठ द्वारा केंद्र निदेशक, दूरदर्शन केंद्र, रांतू रोड, रांची, पिन संख्या 834001। अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी। अब मुझे और पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। जोहार, नमस्कार।